ऐसे में पत्नी का मकसद होता है कि maintenance मिले या फिर कोर्ट के द्वारा हस्बैंड को जेल भेज दिया जाए। दोस्तों, पति के लिए maintenance case में राहत की खबर है। मेरे पास बहुत सारे हस्बैंड्स की क्वेरी आती है कि अगर maintenance पे नहीं करते हैं तो क्या जेल हो जाएगी। ऐसे में पति के लिए खुशखबरी है कि interim maintenance या maintenance नहीं देने पर हस्बैंड को जेल नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, अगर हस्बैंड interim maintenance या maintenance नहीं दे रहा तो ऐसे में मजिस्ट्रेट अरेस्ट वारंट इशू नहीं कर सकता, यानी कि हस्बैंड को maintenance ना देने की एवज में arrest नहीं किया जा सकता। देखिए, इस पॉइंट को समझना बेहद ज़रूरी है। जब भी पत्नी का maintenance फिक्स होता है, चाहे वो फाइनल maintenance हो चाहे interim maintenance हो, तो जाहिर है कि पत्नी चाहेगी कि उसका पति उसको कोर्ट के आदेश अनुसार maintenance पे करे। ऐसे में पत्नी का मकसद होता है कि maintenance मिले या फिर कोर्ट के द्वारा हस्बैंड को जेल भेज दिया जाए। पत्नी को भी समझना होगा कि कानून की एक प्रक्रिया होती है, उसके तहत ही किसी को यानी कि हस्बैंड को जेल भेजा जा सकता है। इधर पति टेंशन में अपील करता है, वहाँ भी उसकी बात नहीं बनती और निचली अदालत maintenance पे करने के लिए लगातार प्रेशर बनाती है, वार्निंग देती रहती है। अगर ऐसे में पति के पास साधन है तो उसे maintenance ज़रूर देना चाहिए। पर आज के वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि यदि हस्बैंड कोर्ट के आदेश अनुसार interim maintenance या maintenance नहीं देता तो भी कोर्ट हस्बैंड को arrest नहीं कर सकती है। क्यों नहीं कर सकती, क्या है लॉ पॉइंट, जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन भी दबा दीजिए। इनकेस आपकी कोई भी लीगल समस्या है, लीगल क्वेरी है, तो आप मुझे कमेंट्स में या मेरे ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि कोई भी हस्बैंड maintenance order, चाहे वो interim maintenance हो, फाइनल maintenance का ऑर्डर हो, अगर उसकी कंप्लायंस नहीं करता, मतलब कि कोर्ट ने maintenance फिक्स कर दिया है, interim maintenance फिक्स कर दिया है, लेकिन पति maintenance अमाउंट पे नहीं करता, तो ऐसे में मजिस्ट्रेट के पास पावर है वारंट इशू करने की, ताकि maintenance अमाउंट को लेवी किया जा सके, यानी कि पति के ऊपर उसको इम्पोज किया जा सके। ऐसे में हस्बैंड को डायरेक्टली जेल में नहीं भेजा जा सकता। मजिस्ट्रेट को भी कानून की प्रक्रिया यानी कि जो लीगल प्रोसेस है उसके हिसाब से ही चलना होगा। अब लीगल प्रोसेस क्या कहता है इसको भी जान लेते हैं। देखिए, कानून कहता है कि अगर हस्बैंड maintenance नहीं दे रहा तो मजिस्ट्रेट वारंट इशू करेगा। ऐसे में सबसे पहले यदि पति के पास कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी यानी कि चल संपत्ति है तो उसे अटैच किया जाएगा और उसे सेल आउट किया जाएगा। अगर पति के पास कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो ऐसे में वारंट इशू किया जाएगा और वो वारंट इशू किया जाएगा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को निर्देश दिए जाएंगे कि उस चल या अचल संपत्ति को अटैच किया जाए और उससे maintenance अमाउंट को रिकवर किया जाए। अगर ऐसे में हस्बैंड के पास कोई भी मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं है और maintenance पूरा का पूरा अनपेड रह जाता है, या फिर अगर उसके पास जो भी मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी है उसको अटैच और सेल करने के बाद भी कुछ अमाउंट पार्टली अनपेड रह जाता है, तब कहीं जाकर के मजिस्ट्रेट हस्बैंड को जेल भेज सकता है या उसके अरेस्ट वारंट इशू कर सकता है। ऐसे में ये बिल्कुल ही क्लियर है कि मजिस्ट्रेट डायरेक्टली हस्बैंड को जेल नहीं भेज सकता। मजिस्ट्रेट की सबसे पहली कोशिश यही होनी चाहिए कि जब भी maintenance अमाउंट अनपेड है और एग्जीक्यूशन डाली गई है तो ऐसे में maintenance अमाउंट को किसी भी तरीके से रियलाइज़ कराया जा सके, चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो। इसी पॉइंट के ऊपर एक केस लॉ भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, जहां पर एक पति पत्नी थे जिनकी मैरिज सन 2010 में हुई थी। उनके पास एक बेबी गर्ल थी और कुछ टाइम के बाद उनके आपसी रिलेशनशिप ठीक नहीं रहे, इनकम्पैटिबल हो गए। ऐसे में वाइफ ने अपने लिए और अपनी माइनर बेटी के लिए section 125 crpc में maintenance के लिए एप्लीकेशन डाली और जो कि अलाउड हो गई नवंबर 2021 में। हस्बैंड maintenance नहीं दे पाया तो ऐसे में महिला ने एग्जीक्यूशन डाली और मजिस्ट्रेट ने रिकवरी वारंट इशू किया 1,65,000 का। उसको डायरेक्शन दी कि वो 1,65,000 रुपये पे करे, जो कि 2.5 साल की अमाउंट बनती है। ऐसे में क्योंकि वो ये अमाउंट देने में असमर्थ था तो उसको जेल भेज दिया गया, डायरेक्टली उसके वारंट इशू कर दिए गए जेल के लिए। जब हस्बैंड को जेल भेज दिया गया तो हस्बैंड ने हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। ऐसे में ऑनरेबल हाई कोर्ट ने भी यही कहा कि मजिस्ट्रेट ने हस्बैंड को नॉन पेमेंट के ग्राउंड पर डायरेक्टली जेल भेज करके गलत किया है। ऐसे में मजिस्ट्रेट के पास ये लीगल प्रोसेस था कि उसके पास पावर है कि वो वारंट इशू करे ताकि जो भी maintenance की अमाउंट है उसको लेवी किया जा सके और हस्बैंड के ऊपर इम्पोज किया जा सके और उसको रियलाइज़ करने की कोशिश की जा सके हस्बैंड की जो भी प्रॉपर्टीज़ हैं। तो ऐसे में ऑनरेबल हाई कोर्ट ने हस्बैंड को तुरंत रिहा करने के आदेश दिए। ये साइटेशन मैं आपको बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। साइटेशन है Vipin versus state of UP, Allahabad high court की साइटेशन है और सन 2022 की यानी कि लेटेस्ट है। इसको आप डिस्क्रिप्शन में जा कर के डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।